नमस्कार मैं हुशत्यम शर्मा आप देख रहे हैं चर्चाए खास आज हम बात करेंगे इस्पेस सेंटर की हमारे साथ इस्टु के बैग्यानिक एनजे भट जी मौजूद है जो विक्रम साराभाई स्पेस एक्जिवीशन इस्पेस अप्लिकेशन सेंटर के हेड है उन्हीं से अगर मैं आपको जानकरी दूँ यह एक्जिवीशन विक्रम साराभाई स्पेस एक्जिवीशन स्पेस एप्लिकेशन सेंटर इस्टु एमदावाद से में और मेरे साथ ही साइंस कम्मुनिकेटर और एक सिनियर साइंटिस एकता साहिनी जी के साथ में यहाँ आया हूँ यह आप जो देख रहे हैं वो एक पर्मेंटर एक्जिवीशन हमारे वाँ एमदावाद में लगाऊं जा प्रती दिन 300-400 बच्चे स्कूल कोलेज के आते हैं वही सेट अप मोबाई एक्जिवीशन के स्वरूप में हम यह आए अलग-अलग सेत्रों में हम जाते हैं स्कूल कोले और अभी इसरो पूरा फैल चुका भारत की बात करें तो भारत में सभी जन्ज़ लेकिन वर्ल्ड में भी हमारा एक इसरो का प्रभाव जो आप देख सकते हैं तो इसरो में जो प्रचास साल की उपलब्दियां कैसे हुई क्या करते हैं कैसे करते हैं और जितने अलग- के सामने हम लेके आते हैं जैसे हम पचाँ साल के उपलबदी की बात करें तो यह जो यात्रा जब से शुरूए तब आपने एक फोटो देखा हुए कि जो साइकिल के हम रोकेट लेके जाते होगी तो वहां से आप सोचो कि जब रिसोर्सिस कम थे वहां से यह जो सोच चालू ह हुई है तो अभी हम देखते हैं कि इमन स्पेस प्रोग्राम की तैयारिया चल रही है आदित्यम मिशन साइंटिफिक मिशन तो पूरी यात्रा में क्या है तो दो सब्दों मैं कह सकता हूं कि कॉलिटी एन रिलाइबिलिटी गुनुवत्ता विश्वस्नियादा क्योंकि हम स एक अवधिक के दोरान उसको अपना परफोर्मस करना है कहां तो विपरित संजोग उपर वेक्यूम है अच्छा टेंप्रेचर कंडिशन भी काफे विपरित होती है तो यह सब पेरामेटर्स को ध्यान में रखते हो कैसी चीज भेजनी चाहें तो एक स्वरूप है कारिया श का मतलब यह कि तीस साल के बाद भी अभी भी हम सीख रहें नई नई टेक्नोलोजी नई नई प्रोसेस नई नई प्रोजेक्ट तो सतत एक सीखने का जो वातावाण है वो गुरु शिश्य परमपरा के तरह ही इसरो में है सीखना तो एक सतत प्रक्रीड़ा होती है तो सीखत सीखते हैं यह हम जो प्रोजेक्ट करते हैं और समझों कि एक प्रकार का चैलेंजिंग यह जोब है कई बार ऐसा भी होता है कि जब आपको पता हुए चीज तो तुरंट बन जाते हैं लेकिन इंस्पेक्शन मेजर्मेंट टेस्टिंग में भी काफी टाइम लगता है जिसे म तो आप सो के कितना बड़ा लोग से तो कहने का मतलब यह है कि अगर यह गुणवत्ता की और विश्वस नियत है कि बात करें तो हम ऐसा कह सकते कि जैसे चार पी की में बात करूँ परसन प्रोड़क्ट प्रोसेस एंड पर्फोर्मस यह चारो सब्दों में यह दो सब्दों जोड़ दो तो जो भी चीज करिया जो होगी वह अपने उत्तम प्रकार से काम करेंगी बड़ सब्सक्राइब जैसे स्पेस में सेटेलाइट अपन बेशते हैं कुछ भी रोकेट वगर जाते हैं तो जनल चाइना की जो इस समय निव जा रही थी कि चाइना का रोकेट वहां स्काइलेब भी ऐसे पूथवी पे आ गई थी काफी साल पे ले तो एक इसमेर क्या है आपको में बताना चाहूं कि किसी भी प्रोड़क्ट जो हो माना उसे उसकी एक लाइफ होती है कोई भी ऑब्जेक्ट जब और बीट में रहता है तो उसका डिस्टर्बंस थोड़ा-थ तो हम क्या करते हैं उसको वापस रिस्टोर कर देते हैं रिस्टोरेशन में जिसे थ्रस्टर का उप्योग होता है तो फ्यूवल कंजूम होता है एक समय ऐसा आता है कि फ्यूवल खतम हो जाता है तो खतम हो जाने के बाद उसकी जो पोजीशन होती हो नहीं सामल पाता है तो तो ड्यू टू फ्रिक्शन उसका वो बर्न होके नस्ट हो जाता है तो यह घटना हो लेकिन जब बड़े पाहिमाने वे इतनी बड़े जो अबजेक्ट हो तो रिस्क होता है लेकिन आप देखोगे कि एक बार वो ऑस्ट्रेले के आसपास कहीं समूद रहें तो यह होता है तो स्पेस्क्राब के बात करें तो इतना वो एक जाहेंगे कि जैसे अपन कुछ भी बनाते हैं सेटलाइट बनाते हैं वेग्यानिक लोग बहुत मेहनत करते हैं उसमें खर्चा भी एक लंबा खर्चा आता है बनाने में उसके बाद जब लाँच होता है तो हमने जब पिछली साइंटिस्क्राइट बनाते हैं तो ऐसा क्या होता है स्पेस में जाने के बाद कि हम वहां तक नहीं पॉच्पाइब उसके बाद सेटलाइट का इसे टूड़ गया है यह सब थोड़ा से बताएं यहां से जैसे किती स्पेस में कितने डिस्टेंस में लगाया थे तो 35,000 किल तो उसकी जाच कमिटी बैठती उसका अध्यान किया जाता है और आने वाले दिनों में जो अभी एक और निसन जो जा रहा है तो तुरूटिया जो भी दूर हो जाईगी और निसन सक्सेस की बात करे तो रिलाइबिटी अभी आने वाले प्रोजेक्ट में वही रहेगी तो ह आप समझो कि इस्तरों का इतना बड़ा वट कुरुक्षा है मेजर कम से कम बड़े सेंटर 12 सेंटर बागी चोटे-चोटे भी अब आप इमेज करो कि हर क्षित्र का काम जो भी वईज्यानिक करता है उसके पीछे उसका लगाओ मैनत डिजाइन फैब्रिकेशन करते हैं तो क्या सीखते हैं जैसे मेरी बात को मैं कभी इससे दावा नहीं कर सकते हैं कि मैंने काम कि क्यूं कि मैं भी किसी से सिखा हूं आप समझो कि अब्दूलकलाम विक्रम सारावी कि हम बात करें तो मैं हो सकता है थर्ड फोर जनरेशन का साइंटिस्ट तो वही हमारा आगे आने वाले समय में क्या उपयोगता रहेगी अभी सेटेलाइट क्योंकि नए-ने डिजाइन और नए-ने वर्जन आ रहा है और नए-ने उनकी जो तकनीक है विक्सित होती जा रही तो अब क्या आगे आने वाला समय है आगे आले अगर प्रोजेक्ट की बात करे तो गगनियान मिशन जो यूमन स्पेस प्रोग्राम आ रहा है आदित्य मिशन सूर्य का अधियन करेगा और जिसे आपने बता है कि नए-नए जो सब्द है नए-नए सब्द कहां का है नए मटरियल नए प्रोसेस नए डिमांड नए तो इसको अगर जब हमर तालमिल बिठाना हो तो क्या करना पड़ता है पढ़ना पड़ता है लिटरिचर सरवे करना पड़ता है एक्सपरिमेंट करना पड़ता है रिसर्च करना पड़ता है बाहर से नोहाओ लेना दे इंट्रेक्शन करना पड़ता है इंडर्स्री को साथ में लेके चलना पड़ता है तो यह सब कंबाइन एफ़र्ट का है सेनरजी कह सते हैं अभी जैसे इन स्पेस के स्थापना हुई अभी हम जो कर रहे है वो आने वाले दिनों में अभी भी हमारे साथ से इंडरस्ट्री जुड़ी होई तो अभी बड़े पैमाने पर जुड़ी होई जब successful पहुंच जाता है वहाँ तो वैग्यानिकों के चेहरे की खुसी अलग ही दिखती है वह भी आपने देखे भी इसका राज अगर कहें तो आप सोचो कि अगर मैं ये प्रोड़क्ट कंपेर करू कि जो अर्थ पे यूज होती है और ये प्रोड़क्ट तो ये प्रोड़क को समवाद केसे करना तो प्रोड़क्ट ही हमारे से समवाद करती है समझो आपने जो बात की तो क्या है कि टेलिमेटरी ट्रेकिंग करांड क्या है तो एक सिस्टम से हेल्थ मॉनिटरिंग का डेटा आता है हमें क्या करना है मेनूर क्या करना है तो it is interactive process तो वह ही तई हम आद की बात करो, education की बात करो, environment science की बात करो, sustainable development की बात करो, हर सब्द प्रयोग के पीछे इसकी उप्योग तरही, धन्यवाद, दखलने से बात करने के लिए बहुत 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 धन्यवाद, तो ये थे हमाई साथ एंज बैग्यानिक एंजे भट्टे जी जिनका साफतर पर कहना है कि जब satellite हम launch करते तो बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता, आगे आने वाला समय टेक्निका लोगा और इसकी उप्योग तब बढ़ेगी, हाला कि देश का भी एक नारा है कि जै जवान, जै किसानर और जै विज्ञान, कैमरामेन अब्दिल के साथ, सत्यम शर्म तखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल नियूज